जय हिंद साथियों, रेलवे मंत्रालय के द्वारा आखिरकार आरटीआई का जवाब आ चुका है। आप लोगों के लिए बहुत अच्छा न्यूज़ है, यहाँ से गुड न्यूज़ निकल के आ रहा है कि group d और group c में एक लाख अड़सठ हज़ार पोस्ट वर्तमान में वैकेंट है, ठीक है। और इसी चार्ट के माध्यम से आप सभी लोगों को अभी पता लगने वाला है कि वास्तविक में group d और NTPC में वैकेंसी कितना आने वाला है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए लास्ट तक इसको वॉच करिएगा, ठीक है। वहीं अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले जितने भी अपडेट हैं आपको मिलते रहें। तो यहाँ पे वो चार्ट है, हम लोग देखेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट बुक चाहिए तो हमारा Telegram ग्रुप जो है वो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उसका जाके लिंक है, वहाँ से ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और बहुत सारे बुक के PDF आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है हमारे Telegram ग्रुप पे, तो उससे जुड़े रहिए, वहाँ पे आपको पल पल के अपडेट रेलवे से संबंधित मिलते रहते हैं। तो जैसा कि ये चार्ट भेजा गया है आरटीआई के जवाब में, तीन सवाल के जवाब में एक ही चार्ट बनाया गया है। तो ये चार्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि यहाँ पे जो एक डिवीज़न का दिया गया है, रतलामपुर डिवीज़न का, यहाँ पे बताया गया है कितना उस डिवीज़न में कर्मचारी चाहिए, ठीक है, और वर्तमान में कितने कर्मचारी यहाँ पे कार्यरत हैं। ये सेकंड वाला है चार्ट, और जो ये थर्ड वाला यहाँ पे पार्ट है ये बता रहा है कि वर्तमान में उस डिवीजन में कितना वैकेंसी वैकेंट है, ठीक है। और इधर बात हो रहा है group c का, और यहाँ नीचे group d और टोटल यहाँ पे दिया गया है। इधर ये जो है सीक्वेंस में ये दिए गए हैं कि कौन से पोस्ट हैं, जैसे यहाँ पे मैकेनिकल हो गया, सिविल हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, एस एस एन टी डिपार्टमेंट हो गया, ऐसे सब पूरा दिया गया इधर। जैसे यहाँ पे देखिए स्कूल वाला दिया गया, जो ट्रांसलेस ट्रांसलेटर का होता है, जूनियर ट्रांसलेटर का होता है, वो दिया गया इधर। इधर टोटल वैकेंसी दिया गया है। तो आप लोग ये पोस्ट वाइज देखते रहिएगा। जैसा कि यहाँ पे देखिए group c में यहाँ पे अट्ठारह सौ तीन इस पोस्ट के लिए, ये सेकंड पोस्ट के लिए यहाँ पे नौ सौ इकहत्तर, फिर यहाँ पे अट्ठाईस सौ नौ, सत्ताईस सौ नवासी, तीन सौ छियानवे, सात सौ अस्सी, एक सौ तिरालीस, दो सौ उनतीस, बयालीस, तीन सौ बानवे, तीन सौ सत्रह और उसके बाद में सैंतीस। अगर टोटल बात किया जाए यहाँ पे तो दस हज़ार छः सौ आठ यहाँ पे पोस्ट जो यहाँ पे है, यानी कि इतने कर्मचारी की आवश्यकता है इस डिवीजन में, यानी कि दस हज़ार सिर्फ group c की बात हो रही है। group c में कौन कौन से आते हैं, NTPC आ जाता है आपका, यहाँ पे आपका alp आ जाएगा, technician आ जाएगा, je आ जाएगा, तो बहुत सारे पोस्ट इसमें आ जाएंगे, rpf के भी पोस्ट इसमें आ जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसमें group c में कुछ ही पोस्ट आएगा, लिमिटेड पोस्ट नहीं बहुत है। लेकिन जो group d की बात हो रही है यहाँ पे, इसमें सिर्फ सिर्फ फोर्थ ग्रेड का ही होता है। तो इसमें group c का जो पोस्ट है, group d का जो पोस्ट वो देखने वाले हैं, सबका आप लोग ये देख लीजिएगा। जैसा कि यहाँ पे दिया गया है जो ये वाला चार्ट, आप लोग ये अपने दिमाग में बना के चलिएगा, ठीक है। इसको बार बार हम काउंट नहीं करेंगे, हम यहाँ पे आपको वैकेंसी बताते जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है कितना आवश्यकता है कर्मचारी की, तो पाँच सौ पचासी, अट्ठासी, पाँच सौ पचास, छब्बीस सौ सैंतालीस, उसके बाद में यहाँ पे है दो सौ इकतीस, यहाँ पे चार सौ संतानवे, एक सौ चौवालीस, यहाँ पे जीरो है क्योंकि इस, इस लेवल का पोस्ट group d में नहीं होता है, ठीक है।
और उसके बाद में दो इकसठ, एक सौ इक्यासी, पंद्रह, यानी कि टोटल की बात करें हम लोग यहाँ पे तो पाँच हज़ार एक पोस्ट हो जाता है group d का। ओके, अगर हम लोग यहाँ पे टोटल अगर काउंट करें तो इधर ये दोनों का टोटल दिया गया है, ऐसे इधर टोटल दिया गया है, ऐसे टोटल का यहाँ पे टोटल दिया गया है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं टोटल कितना वैकेंसी है। तो यहाँ पे टोटल है पंद्रह हज़ार छः सौ नौ, यानी group c और group d को मिला के इतना कर्मचारी चाहिए इस रतलामपुर डिवीजन में आपको, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें कि वर्तमान में कार्यरत कितने लोग हैं तो group c में चाहिए एक सौ, यहाँ पे देखिए अट्ठारह सौ तीन, लेकिन कार्यरत कितने हैं सोलह सौ यहाँ पे चौरानवे, उसके बाद में यहाँ पे आठ सौ उन्यासी और यहाँ पे तेईस सौ पचपन, चौबीस सौ चौहत्तर, तीन सौ सत्तावन, छः सौ उनसठ, एक सौ तेईस, एक सौ बाईस, इक्कीस, तीन सौ अड़सठ, दो सौ उनसठ, बत्तीस और टोटल यहाँ पे नौ हज़ार तीन सौ तिरालीस, यानी कि चाहिए थे कर्मचारी यहाँ पे दस हज़ार छः सौ आठ, लेकिन यहाँ पे नौ हज़ार तीन सौ तिरालीस ही कार्यरत है। बाकी की पोस्ट जो है group c में वैकेंट है, तो बाकी के जो वैकेंट है यहाँ पे दिया गया है। तो अभी हम इस इसको हम लोग देखने वाले हैं। पहले group d की यहाँ पे देख लें तो तीन सौ उनचास, पैंसठ, पाँच सौ तीस, उन्नीस सौ यहाँ पे तैंतीस और एक सौ तिरपन, दो सौ पचासी, एक सौ तिरालीस, जीरो, क्योंकि इसका पोस्ट नहीं होता है group d में, ठीक है। दो चौवन, उसके बाद में एक सौ चौवालीस, छः और यहाँ पे छत्तीस सौ चौंतीस। अगर टोटल की बात यहाँ पे किया जाए तो टोटल यहाँ पे जो है कार्यरत है बारह हज़ार नौ सौ सतहत्तर, जबकि चाहिए था कितना यहाँ पे पंद्रह हज़ार छः सौ नौ चाहिए था कर्मचारी, लेकिन वर्तमान में जो है कार्यरत है यहाँ पे बारह हज़ार नौ सौ सतहत्तर, यानी कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा वैकेंसी वैकेंट है। सिर्फ एक ही डिवीज़न की बात हो रहा है, जबकि चौंसठ डिवीज़न है टोटल, आप लोगों को पता है। तो अभी हम लोग इसी अनुमान से निकालने वाले हैं कि टोटल वैकेंसी कितना वैकेंट है। और यहाँ पे है नीचे अगर हम लोग देखें यहाँ पे कि नंबर पोस्ट ऑफ यहाँ पे फिजिकल वैकेंसी, तो यहाँ पे टोटल वैकेंसी हम लोग देखने वाले हैं। जैसा कि देखिए group c में यहाँ पे टोटल दिया गया है कितना वैकेंसी वैकेंट है। अगर इस कॉलम को और इस कॉलम को अगर अंतर किया जाए तो नीचे वाला ये निकल आएगा कि टोटल वर्तमान में वैकेंसी कितना है। वैसे group d का इधर वाला कॉलम जो है और इधर वाला जो कॉलम है group d का, अगर उसका अंतर लिया जाए तो नीचे वाला आ जाएगा। तो ये आने के बाद में अगर यहाँ पे टोटल देखा जाए तो group c में जो है बारह सौ पैंसठ वैकेंसी वैकेंट है और तेरह सौ सड़सठ वैकेंसी वैकेंट है group d में। टोटल बात किया जाए तो छब्बीस सौ बत्तीस वैकेंसी वैकेंट है। इतना सारा वैकेंसी वैकेंट है, सिर्फ एक ही डिवीजन की बात हो रही है, छब्बीस सौ बत्तीस, यानी कि जो है छब्बीस सौ बत्तीस वैकेंसी वैकेंट है किस डिवीजन में, तो ये है रतलामपुर डिवीजन में, ठीक है। रतलामपुर डिवीजन में ये वैकेंसी वैकेंट है। अगर ये एक डिवीजन में इतना वैकेंसी है तो सोचिए आप चौंसठ डिवीजन में कितना वैकेंसी है। अगर ऑन एवरेज निकाला जाए तो अगर हम लोग चौंसठ से इसको गुणा करेंगे तो एक लाख अड़सठ हज़ार चार सौ अड़तालीस के समथिंग आएगा। यानी कि अगर इतना ही वैकेंसी एक लाख, एक लाख, एक लाख अड़सठ हज़ार वैकेंसी ही वैकेंट है, सिर्फ मान लिया जाए इतना, तो आप सोच सकते हैं group c और group d में इतना वैकेंसी वैकेंट है।
यानी कि वैकेंसी की संख्या बहुत ज़्यादा है वैकेंट। अगर यहाँ पे देखा जाए अंतर तो group c से group d का ज़्यादा वैकेंसी वैकेंट है। तो अगर यहाँ पे मान के चलें, अगर एक लाख वैकेंसी group d में अगर वैकेंट है, group d में अगर वैकेंट है एक लाख वैकेंसी के अप्रोक्स, अगर ये इसका चौथा तीसरी हिस्सा भी निकालते हैं तो तैंतीस हज़ार के समथिंग वैकेंसी आपका होना चाहिए। लेकिन जो है अभी हाल ही में एक आप देखे हैं जो कि जोनल रेलवे बनाया गया था जो यहाँ पे, और उसके बाद में ए, कुछ जोन बनाए गए थे जिसको नोडल आरआरबीज बोलते हैं, उसी वाले उसमें आपको देखा, आप देखे थे कि असेसमेंट किया गया था वैकेंसी का, तो वहाँ पे असेसमेंट किया गया था जब वैकेंसी का तो 2025 तक का किया गया था। यानी मान के चलिए कि ये वैकेंसी कहीं ना कहीं एक लाख बीस हज़ार के करीब हो जाएगा, एक लाख बीस हज़ार के करीब हो जाएगा ये वैकेंसी। group d का सिर्फ बात हो रहा है, ठीक है, group d का। अगर इसका ये तीसरी हिस्सा भी निकालते हैं तो चालीस हज़ार आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा group d का, इससे कम आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। तो ये बहुत कुछ क्लियर कर दिया है सिर्फ एक ही आरटीआई के जवाब में। और वहीं अगर हम लोग बात करें कि कम से कम वैकेंसी NTPC का कितना आने वाला है, तो ये पंद्रह हज़ार के समथिंग आ सकता है, पंद्रह से पंद्रह के अंदर ही रहेगा, ऊपर उम्मीद मत रखिए, बारह से पंद्रह हज़ार के बीच में ये वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, क्योंकि ये अपने मन से कुछ भी नहीं बता रहे हैं, जो ये रिपोर्ट बता रहा है उसी के हिसाब से आप सभी लोगों को बता रहे हैं। और अगर आप लोग NTPC और group d की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, NTPC और group d की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, क्योंकि NTPC का जो होता है लेवल अलग होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लेवल आता है। आप मैथ्स के क्वेश्चन उठा के देख लीजिए, रीजनिंग के उठा के देख लीजिए, कैलकुलेटिव सवाल आते हैं। तो इसका प्रिपरेशन जितने लोग कर रहे हैं अभी से स्टार्ट कर दें, ठीक है, क्योंकि इसके लिए टाइम आपको उतना मिलने वाला नहीं है वैकेंसी आने के बाद। और साथ में आपका group d की भी तैयारी हो जाएगी। सेम है सिलेबस, कुछ भी चेंजिंग नहीं है, सब कुछ आपको एक ही पैटर्न पे देखने को मिलेगा। तो अगर आप लोग हमारा Telegram ग्रुप नहीं ज्वाइन किए हैं तो कर लीजिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे PDF फ्री में दे रहे हैं। जैसे आपका हो गया पिनाकल वाला हो गया बुक, उसके बाद में आपको मिलेगा यूथ कंपटीशन वाला बुक उसमें है, और आपको लूसेंट हुआ, स्पीडी हुआ, बहुत सारे बुक आपको वहाँ पे फ्री मिल रहे हैं। तो आप लोग ग्रुप जाके ज्वाइन कर ले भाई, और वहाँ पे पल पल के अपडेट आपको मिलते रहते हैं। जैसे अभी ये हुआ, इसका PDF आपको उसमें मिल जाएगा, ठीक है। जो जितना भी आरटीआई आता है सब कुछ उसमें डाल देते हैं, कुछ भी रेलवे अपडेट आता है सब कुछ उसमें डाल देते हैं, तो आप कम से कम अप टू डेट बने रहेंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.